Welcome to Maths Academy. आज हम बात करेंगे लाभ और हानि, मतलब profit and loss, ठीक है। तो इसमें हम आज बेसिक देखेंगे और कुछ क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि पहला पार्ट है, थोड़ा बेसिक देखना जरूरी है इसका। और ये जो है आपका डेली बेसिस में काम होने वाला चीज़ है, ठीक है। लाभ और हानि मतलब ये कोई नई चीज़ नहीं है, ठीक है। जो आप बाजार जा रहे हो, सामान खरीद रहे हो, उसमें प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, यही सब कुछ हो रहा है, ठीक है, जो भी है। इसके बाद में भले कठिन क्वेश्चन आएंगे, लेकिन मैं भी उसको इसी सिंपली वे में उसको बता दूंगा, ठीक है, उसका टेंशन मत लेना। तो देखो ये बहुत ईजी चैप्टर है, तो देखो इस, उसी वे में समझते हैं जो हम डेली के मतलब इसको यूज़ करते हैं, ठीक है, उसमें ही समझते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखो आपको क्या बनना है, देखो इसमें आपको बनना है, आपको बनना है एक दुकानदार, ठीक है। आपको ग्राहक नहीं बनना है यहाँ पे, आपको दुकानदार बन के चलना है, क्योंकि यहाँ पे दुकानदार ही प्रॉफिट और लॉस दोनों होता है, ठीक है। ग्राहक का तो कुछ नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ला इसमें क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ है, यहाँ पे मतलब दुकानदार का होता है, इसलिए आप दुकानदार बन जाओ, ठीक है। आप क्या बन जाओ, दुकानदार बन जाओ, ठीक है। देखो दो प्रकार के दुकानदार होते हैं, थोक विक्रेता है और एक चिल्हर विक्रेता होता है, ठीक है। थोक विक्रेता मतलब जो सीधा बोरी बोरी सामान बेचता है, बड़े बंडल में बेचता है सामान, ठीक है। और चिल्हर विक्रेता मतलब किराना दुकान वाला, ठीक है, जैसे कि किराना दुकान वाला, किराना दुकानदार, ठीक है। तो आपको क्या बन जाना है, किराना दुकानदार, ठीक है। तो आप मान के चलो किराना एक दुकानदार हो, ठीक है। आप थोक विक्रेता से सामान ले रहे हो, ठीक है। मान के चलो एक कोलगेट लेते हो, ठीक है, मान के चलो एक कोलगेट, एक कोलगेट लेते हैं और इसका रेट कितना है, सौ रुपये है, ठीक है। सौ रुपये में आप, मतलब रेट इसका सौ रुपये नहीं है, सौ रुपये में आप इसको इसको खरीद रहे हो, ठीक है। मतलब आप थोक विक्रेता से आप सौ रुपये में इसको खरीद रहे हो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, आप, आपका लागत कितना हो जाएगा, सौ रुपये, ठीक है। सौ रुपये में खरीद रहे हो और ग्राहक को कितने में बेच रहे हो आप, एक सौ बीस रुपये में बेच रहे हो, ठीक है। ग्राहक को बेच रहे हो आप एक सौ बीस रुपये में, ठीक है। तो आपको मतलब खरीदे हो तो वही क्या हो जाएगा आपका जो खरीदने का जो है, ठीक है, आपका जो लागत है वो क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य बोलते हैं इसको, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य, क्रय मतलब क्रय का मतलब ही है खरीदना, ठीक है। क्रय का मतलब होता है खरीदना, और जिस मूल्य पे आप खरीदे हो उसको क्या क्या बोलेंगे, क्रय मूल्य। और इसको इंग्लिश में बोल देते हैं आपका कॉस्ट प्राइस, ठीक है, सीपी बोल देते हैं, ठीक। इसको बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस या सीपी। और ये जो एक सौ बीस रुपये है, ठीक है, एक सौ बीस रुपये जो आप ग्राहक को बेच रहे हो वो क्या हो जाएगा आपका, सेलिंग प्राइस हो जाएगा, ठीक है। तो उसको एसपी बोल देते हैं, इसको क्या बोलेंगे, सेलिंग प्राइस, मतलब एसपी हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दो चीज़ हो रहा है, एक तो आपको खरीदने का हो रहा है आप, और एक मतलब एक सीपी हो रहा है और एक एसपी हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का जो कड़ी है, जो बीस रुपये, देखो सौ और एक सौ बीस दोनों के बीच का जो है आपको, देखो आपका दोनों के बीच का जो है ये ये जो बीस रुपये है, ठीक है, वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा प्रॉफिट, ठीक है। क्योंकि आप सौ रुपये में खरीद रहे हो, एक सौ बीस में बेच रहे हो, मतलब बीस का आपको क्या मिल रहा है, आपको लाभ मिल रहा है, ठीक है। तो आपका लाभ हो गया, प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो बीस रुपये है, बीस रुपये है यहाँ पे प्रॉफिट है आपको, ठीक है, प्रॉफिट है या लाभ है। अब लाभ हो गया, प्रॉफिट आपको बीस रुपये। तो देखो यहाँ पे अब अगर परसेंट की बात की जाए, ठीक है, अगर परसेंट की बात किया जाए, प्रॉफिट परसेंट कितना है आपका, लाभ प्रतिशत कितना है, तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, देखो लाभ प्रतिशत किस, देखो यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है, ठीक है, कोई भी चीज़ का प्रतिशत कैसे निकलता है, या तो देखो नीचे में क्या रहता है, देखो अंश और हर, ठीक है, अंश और हर लेना है आपको, और सौ सौ का गुणा करना रहता है, सौ का गुणा करना रहता है और परसेंटेज का साइन लगाना रहता है, ठीक है, तो वो उसमें निकलता है। और सौ का गुणा क्यों करते हैं, परसेंटेज का साइन, परसेंट निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, सौ का गुणा, देखो सौ और परसेंट का मतलब क्या हुआ, मतलब सौ गुणा, देखो परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा सौ, ठीक है, तो सौ सौ कट गया मतलब एक, ठीक है। तो किसी चीज़ में एक का गुणा करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसीलिए इसको गुणा करते हैं, क्योंकि परसेंट के रूप में हमको लिखना है, ठीक है। तो क्या है आपको अब परसेंट निकालना है, तो देखो हर क्या चाहिए और अंश चाहिए, ठीक है। तो हर क्या होगा, देखो किस पे, मतलब देखो लाभ हो रहा है, क्या चीज़, देखो क्या निकाल रहे हो, लाभ हो, ठीक है, जो निकालना रहता है आपको वो ऊपर में लिखते हो, ठीक है, तो लाभ हो जाएगा ऊपर में, और नीचे में क्या आ जाएगा आपका, नीचे में आ जाएगा क्रय मूल्य, ठीक है, जिस पे लाभ होगा, ठीक है, जिस पे लाभ होगा वो नीचे में रहेगा, ठीक है। तो बेस जो रहता है नीचे में जिस पे लाभ होगा वो क्या है आपका क्रय मूल्य, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा क्रय मूल्य, ठीक है। या तो ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं इसको प्रॉफिट परसेंट या पी परसेंट, ठीक है, पी परसेंट बराबर क्या हो जाएगा आपका लाभ, मतलब प्रॉफिट, प्रॉफिट अपॉन सीपी गुणा सौ परसेंट, ठीक है। ये तो हुआ लाभ परसेंट की बात, ठीक है। इसी प्रकार हानि वाला भी देख लेते हैं एक तो, ठीक है। तो हानि कब होगा आपको, देखो देखो हानि कब होगा आपको, अगर आप मतलब देखो सौ रुपए में ही देखो कोलगेट ले रहे हो, ठीक है, बेच रहे हो तो प्रॉफिट में बेचोगे, मान के चलो कभी कभी ऐसा हो गया, ठीक है, सौ रुपए में तो लिए आप, ठीक है, सौ रुपए में लिए, ठीक है, लेकिन आप बेच कितने में रहे हो उसको, देखो बेच मान के चलो अस्सी में रहे हो, देखो सस्ता में बेच रहे हो, ठीक है, मतलब महंगा खरीदे सस्ता में बेचे, अस्सी रुपए में बेच दिए इसको, ठीक है। देखो अस्सी रुपये में क्यों बेच रहे हो, देखो मान के चलो कोलगेट का एक्सपायरी डेट आने वाला है, ठीक है, आपको क्या है, आप बेचना जो मजबूरी हो गया, ठीक है, नहीं तो ये खराब हो जाएगा, बिकेगा नहीं, उससे अच्छा क्या है आप सस्ते में बेच दिए, ठीक है, जल्दी बिक जाएगा करके, तो आप सौ के जगह उसको अस्सी में बेच दिए, ठीक है, तो वो क्या हो गया आपका, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको लॉस हो रहा है। क्यों हो रहा है, क्योंकि महंगा खरीद रहे हो, सस्ता बेच रहे हो, तो यहाँ कितने का घाटा हो रहा है, देखो बीस का घाटा हो रहा है, बीस का यहाँ पे घाटा हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, हानि हो जाएगा, ठीक है। हानि कितने का हो रहा है, ये बीस का हो रहा है। और हानि अगर परसेंट की बात करेंगे तो हानि परसेंट कैसे निकालेंगे आपका, हानि परसेंट, ठीक है, देखो नीचे क्या रहेगा, देखो हानि क्या है ऊपर में रहेगा, ठीक है, हानि बीस रुपये हो रहा है तो ऊपर में रहेगा हानि, और क्या बोलते हैं आपका परसेंटेज, मतलब नीचे में क्या रहेगा आपका, देखो नीचे में क्या है, कई लोग कंफ्यूज होते हैं क्रय रखें कि विक्रय रखें, ठीक है, तो देखो यहाँ पे आपको क्रय मूल्य ही रखना है, ठीक है, क्रय मूल्य रखना है, क्योंकि आपका देखो बे क्रय मूल्य क्या होता है, बेस होता है, ठीक है, क्रय मूल्य पे ही हानि हो रहा है आपको, ठीक है, मतलब सौ रुपए का लिए हो सामान उसी पे तो हानि हो रहा है, ठीक है, तो क्रय मूल्य को ही नीचे में लेते हैं, ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य ही नीचे आएगा और गुणा होगा सौ का परसेंटेज लगाएंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हानि कितना हो रहा है, बीस हो रहा है, मान के ये देखो बीस हो रहा है हानि, और खरीदे कितने में थे आप, सौ में खरीदे थे, तो नीचे आ जाएगा सौ, तो आ जाएगा परसेंट, तो ये हो जाएगा देखो बीस, देखो सौ सौ से कट गया, देखो सौ सौ कट गया, तो क्या आ जाएगा बीस परसेंट, ठीक है, बीस परसेंट हानि हो गया, ठीक है, वैसे ही लाभ वाले में भी बीस परसेंट होगा, ठीक है। तो देखो ये तो हो गया आपका, ये हो गया क्रय मूल्य, और वो क्या हो गया विक्रय मूल्य, ठीक है, सेलिंग प्राइस है वो विक्रय मूल्य, ये आपका विक्रय मूल्य, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए, क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में आएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से, तो क्वेश्चन करते हैं ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन बोल रहा है यदि 20% का आपको लाभ हो रहा है, ठीक है, लाभ प्रतिशत कितना दिया है 20%, ठीक है, लाभ प्रतिशत कितना दिया है, लाभ कितना दिया है, लाभ प्रतिशत कितना दिया है 20%, ठीक, 20% का आपको, सॉरी 30% है, 30% है, 30% का आपको लाभ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, 30% का लाभ हो रहा है, और वस्तु का विक्रय मूल्य क्या है, देखो विक्रय मूल्य दिया, क्रय मूल्य नहीं दिया, ठीक है, विक्रय मूल्य दिया है पाँच सौ बीस रुपये, ठीक है, तो इधर लिख लो आप एस पी दिया है आपको पाँच सौ बीस रुपये, ठीक है, और आपको कितना दिया है, लाभ प्रतिशत दिया, लाभ आपको नहीं दिया, ठीक है, लाभ यहाँ पे नहीं दिया, लाभ प्रतिशत दिया है, तो कितना दिया है, और देखो यहाँ पे क्रय मूल्य आपको पूछा जा रहा है, ठीक है, वस्तु क्रय मूल्य मतलब आपको सीपी पूछी जा रही है, सीपी आपको पूछी जा रही है, सीपी भी नहीं पता आपको, लाभ भी नहीं पता, ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो लाभ ही नहीं पता तो कैसे निकाल सकते हैं, इतना आसान तो नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो परसेंटेज को क्या है हम ब्रेक कर देते हैं, ठीक है, मतलब परसेंटेज को रेशियो में ले लो या परसेंट में ही ले लो, ठीक है, तो भी बन जाएगा। तो देखो कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ अपने आप में क्या है हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है, जैसे आप हो तो अपने आप में हंड्रेड परसेंट हो कि नहीं, ठीक है, कोई भी जैसे कि बोर्ड है, ठीक है, यह अपने आप में क्या है पूरा हंड्रेड परसेंट है, इसको आधा से बीस से ब्रेक कर देंगे, आधा का निकाल लेंगे तो ये क्या है फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, ठीक है।
या इसमें कोई और भाग ला के जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, ठीक है, अपने आप में हंड्रेड परसेंट या एक होती है, ठीक है, एक होती है, जैसे एक वस्तु है, मान के चलो एक पूरा बोर्ड है, एक वस्तु है, ठीक है, अगर अगर परसेंट में बात करेंगे तो हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या होता है, देखो हंड्रेड परसेंट मतलब ही तो होता है, तो हंड्रेड गुणा क्या हो जाएगा, देखो परसेंट का वैल्यू क्या होता है वन बाई हंड्रेड, परसेंट का वैल्यू क्या होता है वन बाई हंड्रेड, सौ सौ कट गया तो आ गए एक, ठीक है, तो क्या हो जाएगा परसेंट मतलब कोई भी चीज़ एक वस्तु बोलेंगे ना इसको, बोर्ड है तो, तो क्या हो जाएगा एक वस्तु है या हंड्रेड परसेंट, ठीक है, तो कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। तो देखो मान के चलो हंड्रेड मान, मानना पड़ेगा आपको कहीं भी, ठीक है, हंड्रेड मान के चलोगे जल्दी आसानी से बनेगा। तो कोई मान के चलो अगर सीपी, ठीक है, अगर सी सीपी मारो, ठीक है, सीपी क्या है हंड्रेड परसेंट है मान के चलो, सीपी क्या है आपका हंड्रेड परसेंट, ठीक है, और आपको क्या हो रहा है इसमें लाभ हो रहा है, ठीक है, लाभ हो रहा है तो कितना परसेंट लाभ हो रहा है, तीस परसेंट का लाभ हो रहा है, तीस परसेंट का लाभ हो गया, ठीक है, तो एसपी सेलिंग प्राइस बढ़ेगी, बढ़ के आएगी, मतलब सौ में तीस जुड़ जाएगा तो एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है, तो सेलिंग प्राइस हो गया एक सौ तीस परसेंट, ठीक है। अब एक सौ तीस परसेंट की वैल्यू आपको दी गई है पाँच सौ बीस रुपये, ठीक है, तो पाँच सौ बीस रुपये कितने की वैल्यू है, एक सौ तीस परसेंट की वैल्यू है, ठीक है। तो ऐसे निकालोगे तो देखो यहाँ पे एक सौ तीस परसेंट, देखो परसेंट में निकालोगे तो तो भी बन जाएगा, लेकिन मेरे मतलब मेरे ख्याल से आपको परसेंट हटा के निकालना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। परसेंट ही मतलब मान के चलो सौ है ये, ऐसे मानो सौ है ये और ये तीस है, मतलब कितना भी मान सकते हैं ना हम, सौ दो सौ कुछ भी मान सकते हो, लेकिन सौ में ज़्यादा आसान पड़ता है कैलकुलेशन, इसलिए सौ मान के चलो, ठीक है। सौ है उसमें तीस जुड़ गया मान के चलो, ठीक है, तो क्या हो गया एक सौ तीस हो गया, ठीक है। देखो सौ तीस एक सौ तीस एक क्या है, मतलब आ, मतलब वो है परसेंटेज की वैल्यू है, मतलब कल काल्पनिक वैल्यू है, ठीक है, काल्पनिक वैल्यू मतलब ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है, ठीक है, एक्चुअल वैल्यू आपका रुपए में ये है, ठीक है, पाँच सौ बीस रुपये ये एक्चुअल वैल्यू है, ठीक है। तो क्या क्या हो जाएगा आपका, मतलब देखो एक सौ तीस की वैल्यू क्या है यहाँ पे, देखो एक सौ तीस रुपये क्या है हमारा सेलिंग प्राइस, मतलब परसेंटेज के आधार पे आ रहा है, और पाँच सौ बीस रुपये क्या आ रहा है आपको रुपए के आधार पे है, ठीक है। तो कितना गुना हुआ देखो तो एक सौ तीस में चार का गुणा करेंगे तो पाँच सौ बीस आ जाएगा, ठीक है, एक सौ तीस में आप चार का गुणा कर लो, ठीक है, एक सौ तीस चौक कितना होता है पाँच सौ बीस, ठीक है, तेरह चौक बावन, ठीक है, एक सौ तीस चौक पाँच सौ बीस, तो चार गुना हुआ, तो देखो अगर चार गुना ये हो रहा है तो चार गुना इधर भी होगा, ठीक है, चार गुना इधर भी होगा, तो ये कितना हो जाएगा, देखो सीपी कितना हो जाएगा, सौ से क्या हो जाएगा चार सौ हो जाएगा, ठीक है, चार सौ हो जाएगा, ठीक, चार सौ रुपये, ठीक है। तो आ गया आपका सीपी का वैल्यू कितना आ गया चार सौ रुपये, ये हो गया आपका आंसर हो गया, ठीक है। और कई तरीके से निकाल सकते हो, दूसरा तरीका भी दिखा देता हूँ मैं आपको, ठीक है, Ratio Method से बता देता हूँ, Ratio Method से देखो, Ratio Method, ठीक है, Ratio Method से कैसे निकालेंगे, देखो आपको लाभ दिया है, देखो परसेंटेज को पहले देखना है ना, परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट करना, ठीक है, तभी Ratio Method. रेशियो मतलब क्या है, रेशियो में लेंगे पहले, मतलब एक परसेंट में था उसको क्या रेशियो, रेशियो में लेंगे, तो रेशियो में देखो तीस परसेंट दिया है आपको लाभ का वैल्यू, ठीक है, तीस परसेंट आपको दिया है लाभ, ठीक है, तीस परसेंट, तो तीस परसेंट को आप रेशियो में कन्वर्ट करो, तो रेशियो में कन्वर्ट करोगे तो क्या क्या जाएगा, तीन बटा दस आ जाएगा, ठीक है, तीन बटा दस, मतलब सौ में क्या है तीस है, तो दस में क्या है तीन है, ठीक है, तीन बटा दस आएगा, कटा के देख सकते हो आप, ठीक है, तीन बटा दस, ठीक, तो तीन बटा दस रेशियो में आ गया, तो क्या हो जाएगा, देखो बेस क्या है और ऊपर में क्या है, देखो ऊपर में क्या रहता है, देखो यहाँ पे लाभ हो रहा है तो ऊपर में क्या हो जाएगा लाभ, तीन का वैल्यू क्या है, ये लाभ है, ठीक है, और बेस क्या है दस, ठीक है, दस, दस मतलब क्या है बेस है, मतलब क्रय मूल्य पे ही लाभ होगा या तो हानि होगा तो क्रय मूल्य पे होगा, तो दस क्या हो जाएगा यहाँ पे क्रय मूल्य, मतलब सीपी हो गया, ठीक है, सीपी हो गया क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना हो गया आपका दस हो गया, ठीक है। तो Ratio Method में देखेंगे क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, देखो इधर क्रय मूल्य और लाभ और विक्रय मूल्य, ठीक है, ठीक है, क्रय मूल्य उसमें कुछ लाभ जुड़ा तो जाके विक्रय मूल्य हो रहा है, ठीक, तो क्रय मूल्य यहाँ पे क्या हो जाएगा दस, ठीक है, दस हो जाएगा, और लाभ कितना हो रहा है तीन हो रहा है, ठीक है, लाभ कितना हो रहा है आपका तीन हो रहा है, ठीक है, तो दस और विक्रय मूल्य कितना बन जाएगा दस से क्या हो जाएगा वो तेरह हो जाएगा, ठीक है, दस तीन जुड़ जाएगा तो तेरह हो गया, ठीक है। अब आपको बोल रहा है विक्रय मूल्य की कीमत कितनी है पाँच सौ बीस रुपये, तो तेरह की वैल्यू क्या है पाँच सौ बीस, ठीक है, तेरह की वैल्यू क्या है पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस रुपये, ठीक है, मतलब तेरह में कितने का गुणा हो गया, ठीक है, तेरह चौक कितना होता है बावन, पाँच सौ बीस मतलब चालीस का गुणा हुआ है, यहाँ पे चालीस का गुणा हुआ है, ठीक है, तो चालीस का गुना हुआ है, ठीक है, मतलब रेशियो में, रेशियो से एक्चुअल वैल्यू कितनी है चालीस गुना है, ठीक है, तो यहाँ भी क्या है क्रय मूल्य कितना हो जाएगा चालीस गुना हो जाएगा, लाभ भी बोलता है तो यहाँ पे चालीस गुना करना पड़ता तीन में, ठीक है, तो यहाँ पे दस में क्या है चालीस गुना करना पड़ेगा, ठीक है, चालीस गुना करना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा चार सौ रुपये, ठीक है, दस में चार चालीस से गुणा करोगे चार सौ रुपये आएगा, तो ये आपका आंसर बनेगा, ठीक है, ये वाला आंसर बी आंसर, ठीक है। वैसे ही क्वेश्चन करते हैं आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि एक व्यक्ति किसी वस्तु को दो सौ चालीस रुपये में बेचता है, ठीक है, मतलब विक्रय मूल्य क्या दिया है आपको दो सौ चालीस, ठीक है, विक्रय मूल्य आपको दिया है दो सौ चालीस रुपये, ठीक है, तो विक्रय मूल्य कैसे बना है, क्रय मूल्य में लाभ जोड़ के बना है, ठीक है, क्रय मूल्य में आपको लाभ जोड़ के विक्रय मूल्य बना है, ठीक, तो क्या हो जाएगा आपको, आपको क्रय मूल्य पूछ रहा है, क्रय मूल्य पता नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहा है बीस परसेंट की हानि हो रही है, ठीक है, यहाँ पे हानि होके हुआ, ठीक है, यहाँ पे लाभ नहीं है, यहाँ पे हानि है, तो हानि क्या है आपका घट जाएगा, ठीक है, हानि घट जाएगा, मतलब क्रय मूल्य यहाँ पे बड़ा है, विक्रय मूल्य यहाँ पे छोटा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपको, या तो उल्टा भी ऐसे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्रय मूल्य के इधर लिख सकते हो, इधर, ठीक है, अगर बढ़ते क्रम में लोगे तो इधर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो क्रय मूल्य आपको पता नहीं है, ठीक है, तो आपको दिया है, देखो बीस परसेंट की हानि हो रही है, ये तो दिया है, ठीक है। अगर सौ मान के चलते हो, ठीक है, तो सौ आपको किसको लेना पड़ेगा, क्रय मूल्य को, ठीक है। सौ आप मान लो क्रय मूल्य है सौ, ठीक है, आपको बीस परसेंट हानि हो रही है, मतलब सौ का बीस परसेंट कितना होगा, बीस, मतलब बीस आपको हानि हो रही है, बीस आपको हानि हो रही है, तो सौ में बीस हानि होगी तो कितना हो जाएगा विक्रय मूल्य, अस्सी रुपये, अस्सी हो जाएगा, ठीक है, अस्सी रुपये नहीं है, अस्सी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पे आपका सौ क्या है, आपका क्रय है, ठीक है, और उसमें बीस हानि हुई तो क्या हो गया आपका अस्सी। तो देखो सौ क्या है बड़ा है, अस्सी क्या है छोटा है, तो देखो आपको मतलब मतलब ज़्यादा में खरीद रहे हो, कम में बेच रहे हो, मतलब आपको हानि हो रही है, सीधी बात। तो यहाँ पे देखो अस्सी का वैल्यू कितना दिया है आपको, दो सौ चालीस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अस्सी, आठ तिया चौबीस होता है, ठीक है, आठ तिया चौबीस मतलब आपका तीन गुना है, ठीक है, आठ अस्सी तिया क्या हो गया दो सौ चालीस, ठीक है, तीन गुना हो रहा है, रेशियो के मतलब परसेंट से परसेंट से एक्चुअल वैल्यू क्या है, तीन गुनी हो रही है, तो यहाँ पे भी तीन गुनी हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सौ का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका तीन सौ रुपये, ठीक है। और रेशियो से करोगे तो रेशियो से कर सकते हो, देखो बीस परसेंट आपको हानि दी गई है, बीस परसेंट हानि, बीस परसेंट का वैल्यू कितना होता है आपका एक बटा पाँच, ठीक है। ये चीज़ क्लियर नहीं है तो परसेंटेज के मेरा पहला वीडियो देखो, मैं बहुत अच्छे से क्लियर किया हूँ, ठीक है। तो बीस परसेंट का वैल्यू पाँच, एक बटा पाँच, ठीक है, तो एक ऊपर में क्या है हानि है और नीचे वाला क्रय मूल्य, ठीक है। तो देखो क्रय है आपका पाँच, एक हानि हो रही है, एक कम हो रहा है, पाँच से क्या हो रहा है चार हो रहा है, ठीक है, पाँच से चार हो रहा है। तो देखो आपको चार की वैल्यू दी गई है, विक्रय मूल्य कितना है दो सौ चालीस, चार की वैल्यू कितनी है दो सौ चालीस, तो चार में कितना गुना हुआ गया, चार छक्के चौबीस, ठीक है, मतलब साठ का गुना हुआ है, ठीक है, साठ का गुना हुआ है, साठ गुना करेंगे तो दो चालीस मिलेगा। तो देखो यहाँ पे पाँच, अब आपको पाँच की वैल्यू पूछ रहा है क्रय मूल्य, तो पाँच की वैल्यू कितना हो जाएगा, पाँच में आप चालीस गुना कर लो, साठ गुना कर लो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा पाँच छक्के तीस, मतलब है तीन सौ, तीन सौ रुपये आपको मिल गया, ठीक है। ऐसे भी जाओ ऐसे भी जाओ, एक ही मतलब है, और इसका आंसर आ जाएगा तीन सौ, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं, देखो तीसरा क्वेश्चन करते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो यदि एक व्यक्ति किसी वस्तु को एक सौ आठ सौ दस रुपये में बेच रहा है, ठीक है, मतलब सेलिंग कर रहा है, तो उसको हानि हो रही है, दस परसेंट की हानि हो रही है, ठीक है, तो उसको दस परसेंट लाभ प्राप्त करना है, तो आपको वस्तु की कितना में बेचना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आपको देखो, आपको क्रय मूल्य तो दिया नहीं ना, वो क्रय मूल्य क्या है, आधार है, ठीक है। क्रय मूल्य के क्वेश्चन का क्या होता है, आधार, ठीक है, मतलब आपका क्रय मूल्य अगर निकल गया तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया मान के चलो, ठीक है। तो क्रय मूल्य ये कोशिश किया करो कि क्रय मूल्य जल्दी से जल्दी निकल जाए और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्रय मूल्य निकालते हैं पहले। तो यहाँ पे देखो अगर बढ़ते, अगर ये कंफ्यूज, अगर क्वेश्चन कंफ्यूज कर रहा है तो कभी भी मतलब प्रॉफिट लॉस कोई भी क्वेश्चन अगर कंफ्यूज करता है तो उसको बढ़ते क्रम में लो, ठीक है, तो ज़्यादा आसान रहेगा। बढ़ते क्रम में मतलब ये ऐसे बढ़ते जाएगा, वैल्यू आपका बढ़ते जाएगा, वैल्यू आपका इंक्रीज होगा इधर, ठीक है, मतलब इधर से जा रहा है उधर तो वैल्यू इंक्रीज हो रहा है, मतलब इधर अगर ये है पचास है, इधर क्या है सौ है, डेढ़ सौ, दो सौ है, मतलब वैल्यू ऐसा नहीं, ऐसे ही बढ़ेगा, ठीक है। वैल्यू उल्टा इधर उधर नहीं होगा, जैसे कि सौ है, पचास है, डेढ़ सौ, दो सौ, ऐसा नहीं होगा। देखो पचास बीच में आ गया है, ठीक है, ये सौ से घट के पचास बीच में आ गया, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। वैल्यू अगर बढ़ते हुए लेगा बहुत आसानी से क्वेश्चन बनता है। तो इसको अगर ये वाला सीरीज नहीं लेना, आपको ये वाला सीरीज लेना, ठीक है, आपको बढ़ते हुए सीरीज लेना, ठीक है, मतलब आपको इसी, इसी टर्म मतलब क्रम में रखना, मैं सिखा दूंगा आपको रखना भी। तो देखो क्या हो रहा है आपको, सबसे पहले दस परसेंट हानि हो रही है। देखो क्रय मूल्य, मैं बोला ना क्रय मूल्य क्या है, किसी भी क्वेश्चन का आधार होता है, तो क्रय मूल्य आप पहले लो, ठीक है, यहाँ पे क्रय मूल्य लिख लो, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य लिखे। अब क्रय मूल्य के नीचे आपको पता नहीं है, ठीक है, क्रय मूल्य के नीचे पता नहीं है, तो क्या हो जाएगा, देखो आपको दस परसेंट की हानि हो रही है ये पता है, और क्रय मूल्य नहीं पता है, तो क्रय मूल्य को क्या मान लो, सौ मान लो, ठीक है, क्रय मूल्य को सौ मान लो, क्रय मूल्य सौ मान लिए। अब दस परसेंट की हानि हो रही है, ठीक है, अब हानि किधर होगा, इधर होगा, ठीक है, हानि मतलब आपको क्या है, लाभ में उधर बढ़ेगा, हानि हो रहा है मतलब पीछे कम होगा, ठीक है, तो हानि हो रहा है दस परसेंट मतलब कम कर लो, ठीक, कम कर लो आप, तो सौ में क्या कर लो, दस कम कर लो, ठीक है, सौ में दस कम करोगे कितना आ जाएगा, नब्बे, नब्बे आ गया, तो नब्बे क्या हो गया आपका विक्रय मूल्य, ठीक है, आपको क्या हो गया, विक्रय मूल्य आ गया नब्बे, ठीक है, हमारे हिसाब से नब्बे है ना, अभी वैल्यू देखेंगे अभी। तो क्या बोल रहा है, किसी वस्तु कितने में बेच रहा है, आठ सौ दस रुपये में बेच रहा है, ठीक है, मतलब ये रुपए वाली वैल्यू ये नीचे में रहेगी एक लाइन की, ठीक है, ये रुपए वाली वैल्यू एक लाइन के नीचे में रहेगी, और ये जो वैल्यू है आपका परसेंटेज या रेशियो की वैल्यू जो है आपका एक लाइन में रहेगी, ठीक है, एक लाइन में, ठीक है, परसेंटेज या वाली और ये रुपए वाली एक लाइन में ले लो नीचे, ठीक। अब हो गया देखो सौ रुपये क्या है, आप मान लिए सौ रुपये नहीं है ना, सौ परसेंटेज में वैल्यू है, ठीक है, मतलब सौ मान लिए, अब सौ में परसेंटेज दस कम हुआ, सौ में दस परसेंट कम हुआ मतलब दस कम लो, सी, सीधी बात, तो आपका नब्बे हो गया, ठीक। अब देखो इससे मतलब तुलना करके निकालना है, ठीक है। अब देखो रुपए में आप कितना है, आपका विक्रय मूल्य कितना दिया है, विक्रय मूल्य दिया है आपको देखो आठ सौ दस रुपये, तो आठ सौ दस लिख लो, ये आठ सौ दस क्या है रुपए में, ठीक है, मतलब यहाँ पे रुपए लिखने की बार बार जरूरत नहीं है, रुपए वाला लाइन है आपको पता है। अब देखो नब्बे से आठ सौ दस है, मतलब यहाँ पे कितना गुना है, यहाँ पे देखो यहाँ पे कितना गुना है, नौ गुना है चीज़, ठीक है। ये हमारे एक्चुअल वैल्यू क्या है, नौ गुना है, मतलब नब्बे से कितना गुना है, नौ गुना है, मतलब नौ नहीं इक्यासी होता है ना, देखो नौ नहीं इक्यासी मतलब नब्बे में नौ का गुणा करोगे तो आठ सौ दस आएगा, ये कंफर्म हो गया। अब नौ गुना हो गया मतलब हर चीज नौ गुना होगा, ठीक है, हर चीज यहाँ पे क्रय मूल्य हो गया, लाभ हो गया, हानि हो गया, सब, ठीक है, नौ गुना मतलब सब चीज नौ गुना हो गया, ठीक है। तो क्या होगा देखो वहाँ पे, अब क्या क्या जो पूछ रहा है बस निकालना है अपने को। अब देखो दस परसेंट लाभ प्राप्त करना है, दस परसेंट लाभ आपको प्राप्त करना है, तो आपको क्रय मूल्य कितना है, सौ है, तो दस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए क्या करोगे, इसमें क्या है दस जोड़ेंगे, सौ का दस परसेंट क्या होगा, दस ही तो होगा, इधर जैसे हानि हुआ वैसे दस परसेंट, तो क्या हो जाएगा दस आपका जुड़ जाएगा, ठीक है। लाभ प्राप्त करना है तो दाल मतलब सौ से ज़्यादा में बिकेगी तो दस सौ से क्या हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है, एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ दस। तो ये भी क्या है आपका विक्रय मूल्य, ठीक है, दो विक्रय मूल्य हो गया, ठीक है भाई, कम में बेच रहे हो वो भी विक्रय मूल्य है, और ज़्यादा में भी बेच रहे हो वो भी विक्रय मूल्य है, ठीक है। हानि होके एक विक्रय मूल्य आ रहा है, एक लाभ होके विक्रय मूल्य आ रहा है, ठीक है। तो वो लाभ होके जो विक्रय मूल्य है वो आपको पूछा गया है, एक सौ दस का वैल्यू आपको पूछा गया। देखो यहाँ पे वस्तु किस मूल्य पे बेचनी होगी, ठीक है, ये आपको पूछ रहा है लाभ वाला, ठीक है, मतलब ये तो एक तो पिछला वाला दिया है, एक विक्रय मूल्य आपको दिया गया है हानि वाला, और ये क्या है आपका लाभ वाला है, ठीक है, लाभ वाला आपको पूछा गया है, मतलब नब्बे की वैल्यू आपको दी गई है, एक सौ दस की वैल्यू पूछा गया है। तो क्या हो जाएगा देखो नौ गुना हो रहा है हर चीज़, तो वहाँ भी नौ गुना हो जाएगी हर चीज़, तो यहाँ पे हो जाएगा नौ गुना, तो एक सौ दस में नौ का गुणा करो कितना आ जाएगा, ग्यारह निन्यानवे निन्यानवे, नौ सौ दस, नौ, नौ सौ नब्बे, नौ सौ नब्बे, यही आपका आंसर होगा, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। तो आंसर क्या होगा देखो नौ सौ नब्बे रुपये, ठीक है। तो ऐसे मतलब आप जैसे आप पेपर में जाओगे डायग्राम वायग्राम, इतना ज़्यादा डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं, आपको वैल्यू बस लिखते जाना है एक लाइन से, और यहाँ पे क्रय मूल्य बस लिख देना, आपको समझ में आ जाएगा इधर विक्रय है उधर विक्रय है, क्रय मूल्य बस अपने उसमें लिख लेना, बाकी तो ये, ये डाटा लिखने में तो टाइम नहीं लगता है, ठीक है, तो आपको फटाफट क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन बड़ा सा बड़ा क्वेश्चन ऐसे ही बनाते जाओगे ऐसे ही सॉल्व होता जाएगा, मैं कराते जाऊँगा, ठीक है, मतलब अगले वीडियो में कराऊंगा, अभी तो छो-, छोटे छोटे क्वेश्चन करा रहा हूँ, देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का चार बटा तीन गुना हो, ठीक है, तो लेन देन में आपका लाभ परसेंट क्या हुआ, ठीक है, लेन देन मतलब लेना देना, वही क्रय विक्रय ही, ठीक है। तो ये, ये क्या देखो यहाँ पे चार बटा तीन है, ठीक है, तो एक तो मान के कर सकते हो, एक बिना माने कर सकते हो, ठीक है, पहले मान के दिखाता हूँ वो ज़्यादा आपको आसान लगेगा, फिर बिना माने करेंगे, बिना माने और आसान है, ठीक है, मतलब और शॉर्टकट है। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य, ठीक है, विक्रय मूल्य, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य का चार बटा तीन गुना हो, ठीक है, मतलब क्रय मूल्य आपको पता नहीं, क्रय मूल्य आप सौ मानते हैं ना, सौ ही मान लो, ठीक है, क्रय मूल्य आपको पता नहीं है, ठीक है, आपको क्रय मूल्य पता नहीं, क्रय मूल्य सौ मानते हो आप, सौ मान लो, ठीक है, सौ मान लो क्रय मूल्य को, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा उसका, चार बटा तीन गुना हो जाएगा, ठीक है। क्रय मूल्य का चार बटा तीन मतलब सौ का चार बटा तीन गुना, तो सौ का क्या हो जाएगा ये, चार बटा तीन गुना, ठीक है। तो यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है, ठीक है, देखो सौ रुपये में खरीद, सौ में खरीद रहे हो और बेच कितने में रहे हो उसको देखो पहले, चार सौ बटा तीन में बेच रहे हो, ठीक है, चार सौ बटा तीन में बेच रहे हो, ठीक है, सौ चौक चार सौ बटा तीन, ठीक है। तो यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है, देखो यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है, इनका क्या है, अंतर ही तो लाभ होता है ना, इनका गैप ही लाभ होता है, इनका अंतर ही लाभ होता है। गैप कितना हो रहा है देखो चार सौ बटा तीन और सौ में डिफरेंस कितना है, देखो चार सौ बटा तीन और सौ में डिफरेंस कितना है, तो क्या हो जाएगा तीन सौ गुणा होगा तीन सौ, मतलब सौ बटा तीन आपको मिल गया लाभ, ठीक है, सौ बटा तीन आपको क्या मिल गया, लाभ मिल गया, ठीक है। तो लाभ मिल गया, लाभ प्रतिशत निकालना है आपको, ठीक है, लाभ ही नहीं निकालना, लाभ प्रतिशत निकालना है। लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, लाभ प्रतिशत, तो लाभ कितने का हो रहा है, सौ बटा तीन का, और नीचे में क्या लेंगे, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य पे लाभ होता है ना, तो क्रय मूल्य कितना है आपका सौ, ठीक है, सौ, और क्या करेंगे, सौ से गुणा करके परसेंट का साइन लगाएंगे, सौ का गुणा करेंगे परसेंट का साइन लगाएंगे, तो देखो यहाँ पे सौ सौ कट गया, ठीक है, ऊपर नीचे सौ सौ कट गया, और क्या बचा आपका, एक बटा तीन बचा है और सौ बचा है, ठीक है, तो सौ बटा तीन बच गया है, तो क्या हो जाएगा परसेंटेज, सौ बटा तीन मतलब तीन से सौ को भाग दोगे तो तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट आपका आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, ठीक है। तो ये आपको ऑप्शन नहीं, मैं ऑप्शन गलत लिख दिया था, इसको बचा दे रहा हूँ यहाँ पे, ऑप्शन दूसरे क्वेश्चन का ऑप्शन हो गया था, ठीक है, इसको इग्नोर कीजिएगा। तो कितना हो जाएगा आपका तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट आपका क्या आएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, ये आंसर आ गया। ये ये तो एक तरीका हुआ, दूसरा तरीका भी देखते हैं, ठीक है, इसमें क्या आपको मानना पड़ रहा है तो ये मेरे ख्याल से हालांकि आसान है लेकिन थोड़ा टाइम टेकिंग हुआ। अब बिना टाइम का बनाना है उसको भी देखो, देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का चार बटा तीन गुना, ठीक है, मतलब ये चार बटा तीन क्या है, ठीक है, ये गुना है, ठीक है, गुना में है, मतलब देखो पहले क्या था, देखो पहले क्या है आपको क्रय मूल्य था, ठीक है, क्रय मूल्य क्या है आपको देखो तीन, ये क्या है आपका क्रय मूल्य, और ऊपर वाला है, ठीक है, गुना में बात कर रहा है ना, गुना में मतलब मतलब ये तीन जो बेस है आपका, बेस क्या है क्रय मूल्य, ठीक है, और वो क्या है उसका चार बटा तीन गुना हो रहा है, मतलब तीन से क्या हो रहा है चार हो चीज, ठीक, ये क्या हो रहा है आपका विक्रय मूल्य, ठीक है, विक्रय मूल्य है। तो देखो क्रय और विक्रय मूल्य में देखो लाभ क्या होता है, दोनों का अंतर होता है, देखो इसका दोनों का अंतर कर दो कितना आ रहा है एक, ठीक है, एक एक ही क्या हो जाएगा आपका लाभ हो जाएगा, ठीक है, एक क्या हो गया लाभ। अब परसेंट निकालेंगे तो क्या करते हैं, लाभ का प्रतिशत, ठीक है, लाभ का प्रतिशत निकालेंगे तो क्या करते हैं, नीचे में क्या लिखते हैं आपका, नीचे में रहता है आपका क्रय मूल्य, ठीक, क्रय मूल्य कितना है आपका तीन, और लाभ कितना हो रहा है एक का हो रहा है, तो ऊपर ऊपर लिख लेंगे एक, अब सौ का गुणा करेंगे और परसेंट का साइन लगाएंगे, तो देखो तीन से सौ को भाग दोगे तो आप आपका आ जाएगा तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, अब अगला क्वेश्चन करते हैं इसी। अब देखते हैं भाई पांचों क्वेश्चन। देखो पांचों क्वेश्चन बोल रहा है किसी वस्तु को चौदह सौ सत्तर रुपये में बेचना है, ठीक है, इसमें बेचने पे क्या लाभ हो रहा है, बाईस दशमलव पाँच परसेंट का लाभ हो रहा है, ठीक है, चौदह सौ सत्तर में आप बेच रहे हो और आपको लाभ कितने का हो रहा है, बाईस दशमलव पाँच परसेंट का आपको क्रय मूल्य आपको पूछा जा रहा है, ठीक है, सीपी आपको पूछी जा रही है और आपको एसपी दिया गया है, प्रॉफिट भी दिया गया है, ठीक है। तो सीपी आपको निकालना है तो कैसे निकालोगे, देखो अगर परसेंट मेथड से जाओगे तो ये कैलकुलेशन कठिन हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दशमलव लगा है बाईस दशमलव पाँच है, थोड़ा कठिन हो जाएगा, आपको गुणा भाग में कचरा हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको Ratio Method से जाना चाहिए, ठीक है। तो Ratio Method से करते हैं, तो देखो रेशियो में आपको इसका वैल्यू पता है क्या, बाईस दशमलव पाँच परसेंट की वैल्यू आपको पता है कि रेशियो में नहीं पता है, अगर निकालोगे तो भी निकल जाएगा, निकाल के भी दिखा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं भी निकालोगे तो भी दूसरा भी तरीका बताऊंगा जिससे आप आसानी से निकाल पाओ, ठीक है। ठीक है, कोई भी परसेंट या रेशियो हम लोग अगर परसेंट में अगर पढ़े हुए हैं तो हम हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं हो किसी भी परसेंट का वैल्यू निकालना, ठीक है, कहीं ना कहीं से हम निकाल ही देंगे, आसान तरीके से भी निकाल देंगे, कठिन तरीके से भी, थोड़ा कैलकुलेशन मतलब आधा मिनट या पंद्रह सेकंड का टाइम लगेगा। तो भी देखो यहाँ पे बाईस दशमलव पाँच परसेंट, ठीक है, रेशियो में बदलेंगे तो क्या करेंगे, देखो इसको बाईस दशमलव पाँच परसेंट का वैल्यू क्या होता है सौ, तो एक बटा सौ ना, एक बटा सौ मतलब सौ से भाग देंगे, ठीक है, सौ से भाग दिए तो यहाँ पे देखो दशमलव लगा हुआ है, दशमलव हटा लेंगे, अगर दशमलव हटाएंगे तो नीचे भी क्या है शून्य लग जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस बटा सौ, ठीक है। अब पच्चीस से भाग लगाएंगे, देखो पच्चीस चौक सौ होता है और ये होता है आपका पच्चीस निया दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, और सौ नहीं है यहाँ पे, सॉरी एक हज़ार है ना, यहाँ पे एक हज़ार, एक हज़ार जीरो बढ़ जाएगा ना, परसेंट ये दशमलव हटेगा तो ये हो जाए चालीस हो जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा नौ बटा चालीस, ठीक है, आपका नौ बटा चालीस ये आपका गुणा भाग करके ला लिए ऐसे भी करके। अब इसका दूसरा तरीका देखो, बाईस दशमलव पाँच दिया है तो बाईस दशमलव पाँच कहाँ से आएगा, इसका दूना करोगे तो पैंतालीस होता है, पैंतालीस को दूना करोगे तो नब्बे होता है, ठीक है। तो आपको नब्बे परसेंट की वैल्यू अगर पता है आपको, ठीक है, आपको अगर नब्बे परसेंट की वैल्यू पता है, देखो नब्बे परसेंट क्या होता है, मतलब नौ बटा दस होता है ना, नब्बे परसेंट मतलब नौ बटा दस, क्योंकि सौ में नब्बे होना या दस में नौ होना एक ही मतलब है, नब्बे परसेंट मतलब नौ बटा दस, ठीक है। और नब्बे परसेंट का आधा करो, इसका आधा करके देखो नब्बे परसेंट का, ठीक है, नब्बे परसेंट का आधा करोगे तो पैंतालीस परसेंट मिलेगा। पैंतालीस परसेंट का वैल्यू क्या आ जाएगा आपका, नौ बटा दस है, उसका आधा करोगे तो कितना हो जाएगा, उसका और आधा मतलब दो से भाग हो जाएगा, ठीक है, दो से भाग होगा नौ, नौ बटा दस का तो नीचे भाग लग जाएगा, मतलब नौ बटा बीस हो जाएगा, ठीक है, नौ बटा बीस हो जाएगा, ठीक। और उसका फिर आधा करो, ठीक है, पैंतालीस परसेंट का आधा करोगे तो आपको सीधा यही वाला वैल्यू मिलेगा बाईस दशमलव पाँच परसेंट, ठीक। इसका और आधा कर लो एक बार, ये आपका आ गया बाईस दशमलव पाँच परसेंट। तो बाईस दशमलव पाँच परसेंट मतलब क्या हुआ, नौ बटा बीस का आधा करोगे तो नौ बटा चालीस हो जाएगा, ठीक है, नौ बटा चालीस। तो ऐसे भी आ गया आसान तरीके से, ये तो आपके अपने माइंड में हो जाएगा आपके, ठीक है, माइंड से हो जाएगा। नब्बे परसेंट मतलब आपको सीधा दिख रहा है नौ बटा दस, सीधा आधा करो फिर पैंतालीस, फिर आप आधा करो फिर साढ़े बाईस, है ना, तो क्या हो जाएगा आपका नौ बटा नौ बटा चालीस आ जाएगा, ठीक है। तो नौ बटा चालीस अपन कन्वर्ट कर लिए, ठीक है। अब अब क्या आप करेंगे, अब देखो सीपी क्या है, नीचे वाला क्या होता है सीपी, ये क्या होता है आपका सीपी होता है, और ऊपर वाला क्या है आपका प्रॉफिट है, ठीक है। तो ऊपर वाला क्या है लाभ परसेंट है ना, तो प्रॉफिट है, तो क्या हो जाएगा देखो चालीस से क्या हो रहा है नौ लाभ हो रहा है, ठीक है। तो पहले क्या था चालीस कोई वैल्यू, तो पहले क्या था आपका चालीस में था वैल्यू और नौ लाभ हो रहा है, तो क्या हो जा रहा है फोर्टी नाइन हो जा रहा है, ठीक है। अब फोर्टी नाइन की वैल्यू आपको दी गई है वन फोर सेवन जीरो, ठीक है, यही है एस पी, ये आपको दिया गया है वन फोर सेवन जीरो, ठीक है। तो उनचास का कितना मतलब कितना गुना है, ठीक है, उनचास का देखो पचास का अगर मान के चलो ये पचास होता है, ये डेढ़ सौ होता है, मतलब पंद्रह सौ होता है, तो तीस गुना आता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा वैसे ही उनचास का अगर तीन गुना करोगे तो आपका ये वन फोर्टी सेवन आ जाएगा, ठीक है। उनचास का तीन गुना करके देखो, पचास का तीन गुना करोगे डेढ़ सौ आता है, उनचास का तीन गुना करो तीन कम आएगा, वन फोर्टी सेवन आएगा, तो ये हो जाएगा आपका तीन गुना, मतलब तीस गुना, यहाँ पे जीरो लगा है ना, तो तीस गुना हो जाएगा, ठीक है। तो तीस गुना अगर ये है तो ये भी तो तीस गुना होगा, तो ये भी तो तीस गुना होगा, तो क्या हो जाएगा आपका, आपको चालीस क्रय मूल्य पूछा ना, चालीस का तीस गुना मतलब चार तीन बारह, बारह सौ आ जाएगा, ठीक। ये आपका आ जाएगा बारह सौ रुपये, ये आपका हो गया आंसर, ठीक है। अब ऐसी एक क्वेश्चन इसी पे और करते हैं। अब देखते हैं भाई छठवां क्वेश्चन इसी टाइप का। देखो छठवां क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, यहाँ पे बोल रहा है आपको किसी वस्तु को उन्नीस सौ रुपये में बेच रहे हैं और आपको लाभ कितना हो रहा है एटीन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, एटीन पॉइंट सेवन फाइव का लाभ हो रहा है, परसेंटेज का लाभ। अब देखो ये परसेंट भी कठिन टाइप का है, इसको भी रेशियो में कन्वर्ट करके निकालेंगे ज़्यादा अच्छे से बनेगा, ठीक है। तो रेशियो में कन्वर्ट करने का तरीका आपको पता है क्या, एटीन पॉइंट सेवन फाइव कैलकुलेटिव दिख रहा है, लेकिन इसको अपन क्या करेंगे अपने तरीके से, हम हम जो परसेंट जानते हैं उसी तरीके से इसको कंपेयर कर देंगे, ठीक है। जैसे आप क्या जानते हो इसी से रिलेटेड ये कि, किसका गुना है, देखो है सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट का वैल्यू आपको पता है, देखो सिक्स पॉइंट टू फाइव का वैल्यू आपको पता होगा, इसका परसेंट का वैल्यू पता है, ठीक है। जैसे साढ़े बारह परसेंट का आधा होता है सिक्स पॉइंट टू फाइव, ठीक है, साढ़े बारह को आप एक बटा आठ, आपको आदत बन गई होगी लेने की एक बटा आठ, तो उसका भी आधा होता है, ठीक है। साढ़े बारह परसेंट का वैल्यू कितना होता है, एक बटा आठ होता है, उसका भी आधा मतलब एक बटा सोलह ही है, ठीक है, एक बटा सोलह ही है। ये क्या है आपका एक बटा सोलह, ठीक है, क्योंकि साढ़े बारह परसेंट है, जैसे पच्चीस परसेंट है आपका, पच्चीस परसेंट क्या है आपका एक बटा चार है, और साढ़े बारह परसेंट क्या है आपका एक बटा आठ है। तो देखो आधा आधा होते गया है, मैं शुरू में पहले परसेंट पहला वीडियो में बता चुका हूँ, इसका आधा आधा होते गया है तो ऐसा वैल्यू बना, ठीक है। तो six point two five percent का वैल्यू एक बटा सोलह होता है, इतना पता है। तो सिक्स पॉइंट टू फाइव का देखो ये तीन गुना दिख रहा होगा, ठीक है, सिक्स पॉइंट टू फाइव का, सिक्स पॉइंट टू फाइव का परसेंट का देखो तीन गुना है, ठीक है, छः तीन अट्ठारह और पॉइंट टू फाइव का तीन गुना करोगे तो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, इसका तीन गुना खुद है, तो क्या हो जाएगा एक बटा सोलह, एक बटा सोलह का तीन गुना, ठीक है, तो क्या हो जाएगा तीन बटा सोलह हो जाएगा, ठीक है। देखो तीन बटा सोलह हो गया, तो क्या है आपको वस्तु क्रय मूल्य निकालना, ठीक है। क्रय मूल्य क्या है मान के चलो सोलह है, और ऊपर में क्या है लाभ है, ठीक है। तो सोलह से क्या हो जाएगा आपका, सोलह से क्या हो गया तीन जुड़ेगा, ये आपका सीपी है, ये आपको प्रॉफिट है, ठीक है। सोलह में तीन जुड़ेगा उन्नीस बनेगा, ठीक है। तो आपको देखो मतलब ये उन्नीस की वैल्यू क्या दी गई है, उन्नीस सौ दी गई है, ठीक है, उन्नीस की वैल्यू दी गई उन्नीस सौ, मतलब कितना गुणा है, सौ सौ गुना हुआ है उन्नीस का। तो वैसे ही सोलह का क्या हो जाएगा, सौ गुना हो जाएगा, तो आपको क्रय मूल्य मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा आपको सोलह सौ रुपये, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं, आप देखते हैं भाई सातवां क्वेश्चन, ठीक है। सातवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य, ठीक है, उसके विक्रय मूल्य का चालीस परसेंट हो तो उसका विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना परसेंट, ठीक है। मतलब ये आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन दे रहे हैं, उल्टा डायरेक्शन आपको पूछा है, रिवर्स आपको पूछ रहा है, ठीक है। जैसे कि आपको अब अब देखो यहाँ पे आप स्वतंत्र हो, ठीक है। अब देखो विक्रय मूल्य का चालीस परसेंट, ठीक है, तो क्रय मूल्य बाद में आ रहा है, मतलब कुछ भी हो रहा है क्रय मूल्य बाद में मतलब चालीस परसेंट हो के आ रहा है, तो विक्रय मूल्य अगर मान लो तो ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे, ठीक है। विक्रय मूल्य को ही मान लो सौ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई क्वेश्चन बनाना नहीं है कुछ लंबा, ठीक है, आपको सीरीज नहीं बनानी है। यहाँ पर क्या है, सीधा क्रय का विक्रय, विक्रय का क्रय, सीधा नॉर्मल क्वेश्चन है। तो विक्रय मूल्य ही मान लो, मान के चलो सौ है, ठीक है, इसमें मानने में कोई दिक्कत नहीं है, विक्रय मूल्य सौ है, ठीक है। अब आपको क्रय मूल्य पूछा, ठीक है, क्रय मूल्य आपको चालीस परसेंट है, ठीक है, चालीस परसेंट मतलब सौ का चालीस परसेंट कितना होता है, सालों का सौ का चालीस परसेंट चालीस ही होगा, ठीक है। तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, क्रय मूल्य हो गया आपको चालीस, ठीक है, क्रय मूल्य क्या हो गया आपका चालीस हो गया, ठीक है। तो क्या बोल रहा है आपको, देखो अब बोल रहा है कि विक्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य का कितना परसेंट है, ठीक है, विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना परसेंट है। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो विक्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य कितना परसेंट, मतलब कहने का मतलब ये है आपको आधार क्या हो जाएगा, देखो आधार क्या हो जाएगा? चालीस, ठीक है। क्रय मूल्य का बोला, ठीक है, तो नीचे जिसका का बोलता है ना उसका अधिकार हो जाता है, ठीक है। नीचे में क्या है? बेस रहता है, ठीक है। नीचे में क्या है? ये बेस है, ठीक है। बेस मतलब ये अधिकार वाली बात है, ठीक है, अधिकार वाली, ठीक है। अधिकार यहाँ पे क्या है? का, जैसे का, का वर्ड जो है अधिकार को शो करता है, ठीक है। का वर्ड जो है आपको अधिकार को शो करता है, ठीक है। तो जो बेस रहता है, जो बड़ा होता है, ठीक है, बड़ा कोई जरूरी ना हो, ठीक है, मतलब अधिकार वाली, मतलब जहाँ पे का आ जाता है इसका, ठीक है, तो बेस का, जैसे घर जो है घर, ठीक है, जैसे घर है आपकी मंजिल है, ठीक है, ठीक है, बेस पे ही तो मंजिल बनेगी, तो क्या है घर, क्या है मतलब कोई मंजिल है, घर है आपका, ठीक है, तो किसी बेस का मतलब उसमें क्या है, अधिकार किसका है, बेस का है, ठीक है। बेस नहीं रहेगा तो आपका घर नहीं रहेगा, ठीक। तो बेस क्या है, अधिकार वाली बात, ठीक है। तो यहीं पे जैसे कि आपका पिता है और पुत्र है, तो पुत्र क्या है ऊपर में आएगा, नीचे है आपका पिता ही आएगा, ठीक है। पिता का अधिकार मतलब पिता का बेटा बोलेंगे तो ऊपर क्या है पुत्र, और ये पिता बड़ा नीचे अधिकार वाला, तो वैसे ही आपका वही चीज़ है, ठीक है। तो आपको देखो चालीस आपका नीचे आएगा, क्रय मूल्य का कितना परसेंट, और ऊपर क्या आ जाएगा, विक्रय मूल्य आ जाएगा, ठीक है। आपका विक्रय मूल्य आएगा, मतलब विक्रय मूल्य क्या है सौ, तो देखो कितना परसेंट लगाना है आपको, सौ से गुणा करना है और परसेंट का साइन लगाना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखो जीरो से जीरो कट रहा है और चार से भाग दे तो चार से पच्चीस बार में जाएगा, तो पच्चीस गुणा दस हो जाएगा, ढाई सौ हो जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा ढाई सौ परसेंट, तो ढाई सौ परसेंट मतलब आपका बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हुआ क्वेश्चन, और इसके आगे देखते हैं, और हाँ ये और तरीके से भी कर सकते हैं, ठीक है। ये तो हुआ ये वाला तरीका से, और भी तरीका है इसे करने का, उसको भी देखते हैं। Ratio Method से देखते हैं, देखिए इसको Ratio Method से देखो चालीस परसेंट दिया, चालीस परसेंट को अपन लिख सकते हैं, चालीस परसेंट को लिख सकते हैं अपन दो बटा पाँच, ठीक है। चालीस परसेंट का वैल्यू कितना होता है, दो बटा पाँच रेशियो में होता है, ठीक है। तो आपको देखो यहाँ पे सीधी बात बोल रहा है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का चालीस परसेंट, मतलब क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का चालीस परसेंट, मतलब क्रय मूल्य ऊपर आएगा, ठीक है। यहाँ पे विक्रय मूल्य का बोला, विक्रय मूल्य जहाँ पे का बोला अधिकार वाली बात नीचे वाला हो जाएगा, मतलब पाँच क्या है आपका, पाँच आपका एसपी है और दो क्या है आपका सीपी है, ठीक है। पाँच एसपी है और दो आपका सीपी है, नीचे वाला विक्रय मूल्य है, ऊपर क्रय मूल्य है। तो आपको देखो आप बोल रहे हैं क्रय मूल्य का कितना परसेंट, मतलब देखो विक्रय मूल्य का कितना पर, मतलब विक्रय मूल्य जो है क्रय मूल्य का कितना परसेंट होगा, ठीक है। अब जो बोल रहा है पहले पाँच, पाँच में क्या था, दो था, तो क्या है अब उल्टा पूछ रहा है, ठीक है। अब उल्टा मतलब रिवर्स कर देना है, तो क्या करना है, पाँच बटा दो कर लो, दो बटा पाँच है ना, तो पाँच बटा दो कर लो, उल्टा पूछ रहा है जस्ट, तो इसका पलट दो, इसको उल्टा पूछ रहा है तो, ठीक है। तो पाँच बटा दो कर लो और परसेंट निकालना है तो आप जानते हो सौ का गुणा करते हैं और परसेंट का साइन लगाते हैं, ठीक है। तो दो से आप भाग दे दो इसको, दो से जाएगा ये पचास बार, पचास पंचे कितना हो जाएगा आपका ढाई सौ, ढाई सौ परसेंटेज आपका ऐसे भी आंसर आ रहा है, ठीक है। तो Ratio Method से थोड़ा आसान हो जाता है, तो Ratio Method को अपना लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। दोनों ऐसे आना चाहिए, ठीक है, मतलब आपको कंफ्यूज होए तो भी आना चाहिए। तो अगला क्वेश्चन करते हैं।
अब देखते हैं भाई आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है। सोहन ने एक स्कूटर चार हज़ार सात सौ रुपये में खरीदी और आठ सौ रुपये उसकी मरम्मत पे खर्च किया, ठीक, और उसको पाँच हज़ार आठ सौ रुपये में बेच दिया, तो लाभ परसेंट क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको ये खरीद कितने रहा है, आपको सीपी क्या होगा, देखो यहाँ पे खरीद आप इसको रहा है चार हज़ार सात सौ रुपये में, ठीक है। उसके बाद मरम्मत पे भी खर्चा कर रहा है, ठीक है, मतलब उसकी कुल लागत क्या हो गई आपका, देखो आठ सौ रुपये उसमें जुड़ जाएगा, ठीक है। ये केवल कुल लागत नहीं हो गई, ठीक है, मतलब लागत क्या है, जितना पैसा आप लगा रहे हो, ठीक है, ठीक है, ये चार हज़ार सात सौ में लिया मात्र, यही आपको आपका सीपी नहीं होगा। सीपी क्या होगा, जितना आप उस पर पैसा लगा रहे हो, जितना आप उस पर इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है, वो पूरा मिला के सीपी होता है, ठीक है। तो ये क्या है आपको चार हज़ार सात सौ प्लस हो जाएगा आपका आठ सौ रुपये, ठीक है, आठ सौ रुपये आठ सौ पंद्रह, तो ये हो जाएगा आपका पचपन सौ। तो पचपन सौ में क्या है, उसको खरीद रहा है, मतलब लागत हो गई, और क्या हो जाएगा आपका अब पचपन सौ। और बेच कितने में रहा है आपका, देखो यहाँ पे बेच कितने में रहा है आपको अंठावन सौ, अंठावन सौ में बेच रहा है, मतलब आपका क्या हो जाएगा, आपका एसपी हो जाएगा, ठीक है। अंठावन सौ क्या हो जाएगा एसपी। फायदा कितना हुआ, देखो फायदा कितना हुआ उसको, मतलब यहाँ पे दोनों का अंतर देख लो कितना हो रहा है, दोनों का अंतर, दोनों का अंतर आपका तीन सौ रुपये आपको क्या हो गया, फायदा हो गया। तो प्रॉफिट परसेंट कितना आएगा, ठीक है, प्रॉफिट परसेंट मतलब तीन सौ की प्रॉफिट हुई, कितने प्रॉफिट हुई है, पचपन सौ में तीन सौ प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो तीन सौ ऊपर रहेगा और पचपन सौ नीचे रहेगा, ठीक है। और गुणा करेंगे सौ और परसेंटेज का साइन लगाएंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डबल जीरो डबल जीरो कट गया, यहाँ से डबल जीरो डबल जीरो कट गया। अब देखो पचपन से तीन सौ को भाग लगाएंगे, पाँच से भाग लगाओ पहले, पाँच से भाग लगाओ, पाँच ग्यारह बार में जाएगा, तो ये जाएगा आपका पाँच छक्के तीस, छः सौ बार में, ठीक है। तो अब ग्यारह से छः सौ को भाग लगाते तो ग्यारह से छः सौ को भाग लगाओगे कितना आ जाएगा, ग्यारह पंचे पचपन, ग्यारह पंचे पचपन, ठीक है। अब कितना बचा, पाँच बचा, तो ग्यारह से पचास को भाग लगाओ तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह पंचे पचपन, ग्यारह, ठीक है। ग्यारह से भाग लगाओगे जैसे आपका ये हो जाएगा आपका पाँच छक्के तीस, सॉरी ये साठ है, साठ है, छः सौ नहीं जाएगा, साठ बार में, ठीक है। पाँच ग्यारह और पाँच से छः साठ बार में, ठीक है, तीन तीन सौ, तो हो जाएगा ग्यारह से भाग लगाओगे साठ को, देखो ग्यारह पंचे पचपन, अब बचा कितना पाँच, ठीक है, बचा कितना पाँच और बटा क्या आ जाएगा ग्यारह, तो ये आपका परसेंट पाँच से ही पाँच बटा ग्यारह परसेंट आ जाएगा आंसर, ठीक है, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, बाकी कल के क्वेश्चन वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू, और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों को, ठीक है।